गुद्मॉर्णिंग फ्रेंग्स वेलकुम टो टेचिंग गरू तो नेक्स्ट वाला टोपिक है हमारा अडेप्टिव कंट्रोल उप्टिमाजेशन इसे जो प्रीज वीडियो तो इसके अंदर हमने देखा था अडेप्टिव कंट्रोल मशिनिंग के बारे में तो अडेप्ट उप्टिव सब्साइब आदुन tes लेह लाएंर अजरे सवक आछ्पार परफोमिन्स होता है इसका अप्जीक्टिव क्या है इसका उपजीफ यह होता है कि इसका मकसद क्या है हम इसका क्यों इस्ते हीम इस्तिमाल करते है कि जो सपीड और फीड है प्रसेस करें कोई भी revisit practice on मतलब फीड का तो इसको काटना फ्रीड देनी कटिंग डूल हो कि इतना अंतर जाना चाहिए वो इतनी तेजी से काटना चाहिए और वरो मटीरियल को इसमें दो चीजं का खास दियान रखा जाता है इसमें मटीरियल रिमूबर रेट के हैं कि कितने हमारा मटीरियल हो रहा है और जो हमारे टूल हो कितना वियर हो रहा है क्योंकि जब material remove होगा बार-बार हम tool को इस्तमाल किया जाएंगे करे जाएंगे तो इसका tool के उपर भी wear है वो होना start हो जाएगा तो material removal rate और tool wear rate में दो main important function होते है adaptive control optimization में तो इसमें आपने यह लिखना है कि speed and feed को compensate करता है manipulate करता है instantly instantly मतलब साथ की साथ ही कर देगा जब कोई भी material में कोई भी changes आ जाएंगे material removal rate और tool wear rate के दो function है index और performance के तो यह था हमाराज का topic adaptive control optimization next video में बात करते है adaptive control constraints के बारे में thank you